नमस्कार, मैं कनहिया मित्तल आज एक और नहीं कहानी के साथ आपके बीच आया हूँ लक्षमी जी की कहानी एक साहुकार के बेटी थी वैं हर रोज पीपल सिच में जाती थी पीपल में से लक्षमी जी निकलती और चली जाती एक दिन लक्षमे जी ने सहु कार की बीटी से कहा तू मेरी सहली बन जा तब लड़की ने कहा कि मैं अपने पिता से पूछ कर आऊँगी घर जाकर पिता जी को सारी बात कह दी तो पिता जी बोले वह तो लक्षमे जी है अपने को क्या चाहिए सहली बन जा दूसरे दिन में लड़की फिर गई जब लक्षमी जी निकल कर आई और कहा सहेली बन जा तो लड़की ने कहा बन जाओंगी और दोनों सहेली बन गई लक्षमी जी ने उसको भोजन का नोता दिया घर जाकर लड़की ने माबाप को कहा कि मेरी सहेली ने मुझे खाने का नवता दिया है तब बापने कहा कि सहीली के जिमने जाईओ पर घर संभल कर जाईओ जब वै लक्षमी जी के यहां जिमने गई तो लक्षमी जी ने उसे शाल, दोशाला उड़ने के लिए दिया रुपए परखने के लिए दिये सोने की चोंकी, सोने की थाली में 36 प्रकार का भूजन करा दिया जीम कर जब वह जाने लगी तो लक्षमी जी ने पल्ला पकड़ लिया और कहा कि मैं भी तेरे घर जीम में आऊंगी तो उसने कहा आ जही हो घर जाकर वो लड़की चुपचा बैड़ गई तब बाप ने पोचा कि बेटी सहीली के यहां जीम कर आ गई और तु उदास क्यों बैठी है तो उसने कहा पिता जी मेरे को लक्षमी जी ने इतना दिया अनेक प्रकार के भोजन कराए परंतु मैं कैसे जिमाऊंगी अपने घर में तो कुछ भी नहीं है तब पिता ने कहा गोबर मिट्टी से चौंकी की सफाई कर ले चार मुखव़ा दिया जनाकर लक्षमी जी का नाम लेकर रसोई में बैठ जाई हो लड़की सफाई करके लड़ू लेकर बैठ गई उसी समय एक रानी नहा रही थी उसका नोलका हाः चील उठा कर लेगी और उसके यहाँ वह नोलका हाः डार गई उसका लड़ू ले गई बाद में वहाः हाः को टोड़ कर बाजार में गई और समान लाने लगी तो सुनार ने पूचा कि क्या चाहिए तब उसने कहा कि सोने की चौंकी सोने का थाल शाल दुशाला दे दे मोहर दे दे और सामगरी दे दे चत्तिस प्रकार का भोजन हो जाए इतना सामान दे दे सारी चीज़े लेकर बहुत तयारी करी और रसोई बनाई तब गनेज जी से कहा कि लक्षमी जी को बुलाओ आगे आगे गनेज जी और पीछे पीछे लक्षमी जी आई उसने फिर चौकी डाल दी और कहा सहेली चौकी पर बैट जा जब लक्षमी जी ने कहा सहेली चौकी पर तो राजा राणी के भी नहीं बैठी किसी के भी नहीं बैठी तो उसने कहा कि मेरे हादों बैटना बढ़ेगा फिर लक्षमी जी चौकी पर बैट गए तब उसने बहुत खाती की जैसे लक्षमी ने करी थी वैसे लक्षमी जी उस पर खुश हो गई और उसके घर में खूब धन हो गया तब लक्षमी जी को साहुकार की बेटी ने कहा मैं अबी आ रही हूं तुम यहीं बैठी रहना और वो इतना कहकर चली गई लक्षमी जी गई नहीं और चौकी पर बैठे रही उसको बहुत दोलड दी है लक्षमी जी जैसा तुमने साहुकार की बिटी को दिया, वैसा सब को देना कहते, सुनते, हुंकारा भरते, अपने सारे परिवार को दिया पीहर में देना, ससुराल में देना, बिटे पोते को देना हे लक्ष्मी माता, सबका कश्च दूर करना, दरी दरता दूर करना, सबकी मनों कामना पूर्ण करना, जै लक्ष्मी माता